आपका पहला सवाल है, एमनियोसेंटोसिस तरीका किसको बताता है? आपके ऑप्शन हैं ए भ्रूण के लिंग को, बी एमिनो एसिड के प्रकार को, सी प्रोटीन में एमिनो एसिड के अनुक्रम को, डी हार्मोन के प्रकार को। आपका सही उत्तर है ए भ्रूण के लिंग को। आपका अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन एक ग्रंथि नहीं है? आपके ऑप्शन हैं ए थायराइड, बी जठर, सी यकृत, डी अग्न्याशय। आपका सही उत्तर है बी जठर। आपका अगला सवाल है, मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? आपके ऑप्शन हैं ए अग्न्याशय, बी अवटु, सी पीयूष, डी प्लीहा। आपका सही उत्तर है सी पीयूष। आपका अगला सवाल है, मनुष्य के शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? आपके ऑप्शन हैं ए यकृत, B thyroid, C pituitary, D लार ग्रंथि। आपका सही उत्तर है सी पिट्यूटरी। आपका अगला सवाल है, कौन सी ग्रंथि अन्य अंतःस्रावी ग्रंथियों के कार्य को नियंत्रित करती है? आपके ऑप्शन हैं ए अग्न्याशय, बी अधिवृक्क ग्रंथि पर, सी रीनल ग्रंथि, डी पिट्यूटरी ग्रंथि। आपका सही उत्तर है डी पिट्यूटरी ग्रंथि। आपका अगला सवाल है, थायराइड ग्रंथि से थायरॉक्सिन स्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाला अंतःस्रावी हार्मोन कौन सा है? आपके ऑप्शन हैं A T S H, B F S H, C L T H, D A C T H. आपका सही उत्तर है ए टी एस एच। आपका अगला सवाल है, एक विशिष्ट हार्मोन को जिसकी कमी से गलगंड गोइटर रोग हो सकता है, संश्लेषित करने के लिए किस अंतःस्रावी एंडोक्राइन ग्रंथि को आयोडीन की आवश्यकता होती है? आपके ऑप्शन हैं A hypothalamus, B pancreas, C thymus, D thyroid. आपका सही उत्तर है डी थायराइड। आपका अगला सवाल है, किसकी कुसंक्रिया के कारण मानव शरीर में मिक्सीडिमा होता है? आपके ऑप्शन हैं ए अधिवृक्क ग्रंथि, बी अग्न्याशय ग्रंथि, सी यकृत, डी अवटु ग्रंथि। आपका सही उत्तर है डी अवटु ग्रंथि। आपका अगला सवाल है, अंतःस्रावी तंत्र का पेसमेकर किसको कहा जाता है? आपके ऑप्शन हैं A thyroxine, B calcitonin, C insulin, D adrenaline.
आपका सही उत्तर है ए थायरॉक्सिन। आपका अगला सवाल है, पीनियल ग्रंथि कहाँ स्थित होती है? आपके ऑप्शन हैं ए यकृत, बी मस्तिष्क, सी गुर्दे, डी गर्भाशय। आपका सही उत्तर है बी मस्तिष्क। आपका अगला सवाल है, किस हार्मोन में आयोडीन होता है? आपके ऑप्शन हैं A thyroxine, B testosterone, C insulin, D adrenaline. आपका सही उत्तर है ए थायरॉक्सिन। आपका अगला सवाल है, कौन सी एक अंतःस्रावी ग्रंथि पीयूष ग्रंथि से स्वतंत्र कार्य कर सकती है? आपके ऑप्शन हैं ए अवटु, बी जनन ग्रंथि, सी अधिवृक्क, डी परावटु। आपका सही उत्तर है डी परावटु। आपका अगला सवाल है, शरीर में सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? आपके ऑप्शन हैं A thyroid, B parathyroid, C adrenal, D pituitary. आपका सही उत्तर है ए थायराइड। आपका अगला सवाल है, कौन सा एक स्त्रीलिंग हार्मोन है? आपके ऑप्शन हैं A oestrogen, B androgen, C auxin, D insulin. आपका सही उत्तर है ए एस्ट्रोजेन। आपका अगला सवाल है, कौन सा हार्मोन लड़ो उड़ो हार्मोन कहलाता है? आपके ऑप्शन हैं A insulin, B adrenaline, C oestrogen, D oxytocin. आपका सही उत्तर है बी एड्रेनालिन। आपका अगला सवाल है, मानव शरीर में रक्तचाप किस ग्रंथि से नियंत्रित होता है? आपके ऑप्शन हैं ए अधिवृक्क ग्रंथि से, बी थायराइड ग्रंथि से, सी थाइमस से, डी पीतपिंड से। आपका सही उत्तर है ए अधिवृक्क ग्रंथि से। आपका अगला सवाल है, जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होते हैं? आपके ऑप्शन हैं A adrenal, B pituitary, C thyroid, D उपर्युक्त सभी। आपका सही उत्तर है ए एड्रीनल। आपका अगला सवाल है, मानव शरीर में कौन सा ग्रंथि अंतःस्रावी एवं बहिःस्रावी दोनों ही प्रकार की ग्रंथि है? आपके ऑप्शन हैं ए एड्रिनल ग्रंथि, बी अश्रु ग्रंथि, सी अग्न्याशय, डी थायराइड।
आपका सही उत्तर है सी अग्न्याशय। आपका अगला सवाल है, थायराइड ग्रंथि का स्थान कहाँ है? आपके ऑप्शन हैं ए यकृत, बी गला, सी कांख, डी इनमें कोई नहीं। आपका सही उत्तर है बी गला।